rahul gandhi को लेकर तेजी दिखाना कैसे BJP पर पड़ गया भारी? rahul gandhi ने कैसे पलट दी BJP की बाजी? संसद में होगा अब rahul gandhi से मोदी का सामना। संसद सदस्यता बहाली के बाद rahul gandhi सोमवार को संसद पहुंचे। एक सौ सैंतीस दिन बाद संसद पहुंचे rahul gandhi का इंडिया गठबंधन के सांसदों ने स्वागत किया। इस दौरान सांसदों ने उनके पक्ष में नारेबाजी भी की। इससे पहले rahul gandhi ने अपना ट्विटर बायो भी बदल लिया, जिसमें उन्होंने संसद का सदस्य लिखा है। rahul gandhi केरल के वायनाड से सांसद हैं। rahul gandhi की संसद में वापसी से सबसे ज्यादा मुश्किल में BJP नजर आ रही है। तो कैसे rahul gandhi ने पलट दी बाजी और इस पर करेंगे विस्तार से चर्चा। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप सभी का हमारी Special Report में बहुत बहुत स्वागत है। supreme court ने 4 अगस्त को मोदी सरनेम मामले में rahul gandhi को मिली 2 साल की सजा और दोष सिद्धि पर रोक लगा दी है। इसके बाद लोकसभा सचिवालय की ओर से सोमवार को अधिसूचना जारी कर rahul gandhi की संसद सदस्यता बहाल कर दी गई। rahul gandhi एक सौ सैंतीस दिन बाद संसद पहुंचे। लोकसभा सचिवालय से 7 अगस्त की सुबह ही rahul gandhi की संसद सदस्यता बहाली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। संसद सदस्यता बहाल होने के बाद rahul gandhi संसद भवन पहुंचे। राहुल ने सबसे पहले महात्मा गांधी की प्रतिमा पर फूल चढ़ाए। इसके बाद वो सदन के अंदर गए। राहुल लोकसभा में अपनी कुर्सी पर बैठे ही थे कि 5 मिनट बाद सदन की कार्रवाई स्थगित कर दी गई। वहीं कांग्रेस ने राहुल की संसद में एंट्री की तस्वीरें साझा की हैं। आप भी देखिए rahul gandhi की ये तस्वीरें। इन तस्वीरों को साझा करते हुए कांग्रेस ने लिखा है, संसद की सदस्यता बहाल होने के बाद जननायक rahul gandhi संसद पहुंचे। संसद पहुंचते ही उन्होंने परिसर में लगी गांधी प्रतिमा को प्रणाम कर आशीर्वाद लिया। ये करोड़ों भारतवासियों की जीत है, असत्य के खिलाफ सत्य की जीत है, नफरत के खिलाफ मोहब्बत की जीत है। rahul gandhi की संसद बहाली को लेकर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और बाकी नेताओं ने मिठाई खिलाकर एक दूसरे का मुंह मीठा किया। कांग्रेस मुख्यालय में जश्न मनाया गया। वहीं खड़गे ने ट्वीट कर पीएम मोदी और BJP को बड़ी नसीहत दी। उन्होंने लिखा है, rahul gandhi को एक सांसद के रूप में बहाल करने का फैसला ये एक स्वागत योग्य कदम है। ये भारत के लोगों और विशेषकर वायनाड के लोगों के लिए राहत लाता है। BJP और मोदी सरकार को अपने कार्यकाल का जो भी समय बचा है उसका इस्तेमाल विपक्षी नेताओं को निशाना बनाकर लोकतंत्र को बदनाम करने की बजाय वास्तविक शासन पर ध्यान देना चाहिए। rahul gandhi की सांसदीय बहाली को लेकर राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने कहा है, पूरे देश में एक संदेश गया है, ये भाजपा नेताओं द्वारा की गई साजिश थी क्योंकि उन्हें rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा की सफलता का डर था। भाजपा बेनकाब हो गई है। अगर पीएम मोदी को कोई टक्कर दे रहा है तो वो rahul gandhi हैं। संसद में rahul gandhi की एंट्री से BJP में चिंता साफ देखी जा रही है। संसद पहुंचे BJP सांसद गजेंद्र सिंह शेखावत ने कांग्रेस को निशाने पर लेते हुए कहा, शीर्ष अदालत ने राहुल गांधी की सजा पर कुछ दिनों के लिए रोक लगाई है, लेकिन इस फैसले को राहुल गांधी के बरी होने के रूप में मनाना दुर्भाग्यपूर्ण और लोकतंत्र का अपमान है। वहीं बिहार से बीजेपी सांसद सुशील मोदी ने कहा, राहुल गांधी अभी भी दोष मुक्त नहीं है, केवल उनकी दोष सिद्धि पर रोक लगाई गई है। उनकी अपील अभी भी अदालत में लंबित है, ये एक सामान्य प्रक्रिया है। राहुल गांधी की बढ़ती लोकप्रियता और संसद में एक दिन बाद हुई वापसी से बीजेपी में हड़कंप मच गया है, क्योंकि जिस तरह से सदन में राहुल ने अडानी का मुद्दा उठाकर सरकार को घेरा था, उसके बाद बीजेपी बैकफुट पर आ गई थी। अब बीजेपी ने राहुल के संसद पहुँचते ही एक नया शिगुफा छेड़ दिया है। बीजेपी के सांसद निशिकांत दुबे ने कांग्रेस और उसके नेताओं पर चीन के साथ मिलकर देश में पीएम मोदी के खिलाफ माहौल बनाने का आरोप लगाया है। इस दौरान संसद में जमकर हंगामा हुआ और कार्रवाई को स्थगित करना पड़ा। उन्होंने दावा किया है कि न्यूयॉर्क टाइम्स अखबार की एक खबर में प्रवर्तन निदेशालय के छापों के हवाले से खुलासा किया गया है कि news क्लिक नाम की वेबसाइट को भारत के खिलाफ माहौल बनाने के लिए चीन से किस तरह पैसे मिले और वो पैसा किस तरह नक्सलियों और दूसरे लोगों तक पहुँचाया गया। वहीं कांग्रेस सांसद अधीर रंजन चौधरी ने इस बयान को कार्रवाई से हटाने की मांग की है। तो वहीं बीजेपी नेता अनुराग ठाकुर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा, कांग्रेस, चीन और news क्लिक एक गर्भनाल का हिस्सा है। राहुल गांधी की नकली मोहब्बत की दुकान में चीनी सामान साफ देखा जा सकता है। चीन के प्रति उनका प्रेम देखा जा सकता है। वो भारत विरोधी एजेंडा चला रहे थे। राहुल गांधी की संसद में वापसी से कांग्रेस की ताकत में इजाफा हुआ है, वहीं बीजेपी की परेशानी बढ़ गई है और ये बीजेपी नेताओं में साफ देखी जा रही है। बीजेपी नेता जिस तरह से बयान दे रहे हैं वो उनकी बौखलाहट को दिखाता है। मोदी सरनेम को लेकर मानहानि का दावा कोई पहला मामला नहीं है जब राहुल गांधी को लेकर बीजेपी इतनी हमलावर हुई हो। इसी साल जून में राहुल गांधी अमेरिका के दौरे पर थे और राजधानी वॉशिंगटन डीसी में उन्होंने कहा था कि भारत में लोकतंत्र के लिए लड़ाई लड़ना हमारा काम है। उस दौरान उन्होंने वहाँ बसे भारतीयों से भारत वापस आने का अनुरोध करते हुए लोकतंत्र के साथ भारतीय संविधान की रक्षा में खड़े होने का आह्वान किया था। इससे कुछ महीने पहले राहुल गांधी की ब्रिटेन यात्रा को लेकर भी भारत में काफी बवाल हुआ था। बीजेपी ने तब राहुल गांधी पर आरोप लगाया था कि उन्होंने विदेशी धरती पर भारतीय लोकतंत्र का अपमान किया है। हालाँकि राहुल और कांग्रेस पार्टी ने उन आरोपों को खारिज कर दिया था। बीजेपी नेता मुख्तार अब्बास नकवी ने तब कहा था, राहुल गांधी विदेश जाकर ये कहते हैं कि देश में प्रजातंत्र नहीं है। अगर देश में प्रजातंत्र ना होता तो यहाँ का कोई नेता विदेश में जाकर भारत को, भारत के लोकतंत्र को और भारत में लोकतांत्रिक तरीके से चुने हुए नेता को इस तरह के अपशब्द और दुष्प्रचार की भाषा बोल सकता था। अब संसद में राहुल गांधी की एंट्री हो गई है। अगर राहुल गांधी को अविश्वास प्रस्ताव पर बोलने का मौका मिल गया तो क्या होगा? इस पर राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के फौरन बाद लोकसभा में हिंडनबर्ग रिपोर्ट पर सरकार को जिस आक्रामकता से घेरा, उससे एक बात तो समझ आ गई कि आने वाले समय में बीजेपी के आगे एक सबसे बड़ी चुनौती जो है वो राहुल गांधी के रूप में होगी। अब अविश्वास प्रस्ताव पर राहुल गांधी संसद में उसी आक्रामकता के साथ अपनी बातें रखेंगे, क्योंकि वो मणिपुर होकर आए हैं, वहाँ की स्थिति को देखकर आए हैं। ऐसी स्थिति में 2000 24 के चुनाव को जीतकर सत्ता में वापसी करने की राह में राहुल गांधी BJP की राह का सबसे बड़ा रोड़ा साबित होंगे। BJP लगातार राहुल गांधी को डिसक्रेडिट करने का प्रयास कर रही है। वो जितना राहुल गांधी को डिसक्रेडिट करने की कोशिश करती है, उनकी स्वीकार्यता उतनी ही बढ़ रही है और BJP की स्वीकार्यता पर सवाल उठ रहे हैं। यही कारण है कि प्रधानमंत्री विपक्ष के नए गठबंधन को लेकर चिंतित हैं। जब भी एनडीए की बात करते हैं तो विपक्ष के नए गठबंधन इंडिया पर भड़कते हैं। संसद में राहुल गांधी की वापसी ने BJP के सभी चुनावी समीकरण बिगाड़ दिए हैं। अब BJP कांग्रेस और राहुल को घेरने के लिए नए नए तरीके ढूंढ रही है। वहां भी उसे कांग्रेस से मुंह की खानी पड़ रही है। राहुल गांधी कभी पप्पू नहीं थे, ये बनाए गए थे। इसमें जहां BJP का हाथ था, वहीं कांग्रेस के नेताओं का भी बड़ा हाथ था, कांग्रेसियों का ज्यादा था। आज जब हिंडनबर्ग, मणिपुर जैसे मुद्दे सामने हैं तो ये भी पूछा जा रहा है, क्या नोटबंदी, जीएसटी, चीन, कोविड, महंगाई, किसानों पर लाए गए तीन बिल, मणिपुर पर उठाए गए सवाल गलत थे? ये सभी सवाल बाद में विकराल रूप लेकर सामने आए। राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद को ठुकराया है, इसके बाद भी उन पर परिवारवाद का टैग लगता है, क्योंकि BJP के तरकश में अब कोई तीर नहीं बचा है। जब BJP के पास बताने के लिए कुछ बचा ही नहीं है तो भविष्य की जीत के लिए आप उसी पुराने परिवारवाद, नेहरू की बात करके इतिहास के पीछे छुपते हैं। यही BJP करती आ रही है। तो ये थी हमारी Special Report. आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए db live. नमस्कार।